जेल में बंद था कैदी, कैदी को मिली किताब, किताब से हुई पढ़ाई, कैदी ने दिया एक्जाम और मिल गई दिल खुश कर देने वाली खबर तो देरी किस बात की, आईए समस्ते हैं पूरा माजरा, नमस्कार, News Plus 21 में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अविनास दूबे, दरसल मामला बिहार का है, बिहार के नवादा जिला जेल में बंद एक कैदी ने IIT Jam Joint Admissions Test for Masters, 2022 के इंटरेंस एक्जाम में पूरे दे सूरज, सूरज की उम्र 22 साल है, और वो पिछले 11 महीनों से हत्या के आरोप में जेल में बंद है, अब सूरज की चर्चा सोशल मीडिया पर खुब हो रही है, तो हमने भी सोचा कि क्यों ना आपके साथ साजा की जाए, अब सूरज नाम भी ऐसा है और उन्होंने काम भी साल अप्रैल में गाओं के संजय यादों की बुरी तरह से पिटाई की गई, हालात इतना गंभीर हो गया कि 45 साल के संजय यादों की मौत हो गई, संजय की पिता ने सूरज समेथ कई लोगों पर हत्या के आरोप में FIR दर्ज कराई, FIR दर्ज होने के बाद से ही सूरज जेल परिच्छा की तयारी की एक्जाम दिया और जब रिजल्ट आया तो सूरज को 54 रेंग यानि 54 रेंग मिली, सूरज की सफलता का स्रे जेल के अधिच्छक और उसके भाई को दिया जा रहा है, जिन्होंने स्टेडी मेटेरियल उपलद्ध कराने में सूरज की खूब मदद की सूरज ने इस साल 13 फरवरी को फैरोल पर बाहर आकर IIT की Joint Admission Test for Master Jam की परिच्छा का एक्जाम दिया था, जेल जाने से पहले सूरज बिहार से बाहर रहकर इस परिच्छा की तयारी कर रहे थी, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जब सूरज को जेल में डाला गया तो उसक की हर संभव मदद की, IIT की तरफ से हर साल Joint Admission Test for Master पर इच्छा का एकोजन किया जाता है, इस इंटरेंस एक्जाम के तहत, IIT में दो साल के MSC या MTEC कोर्स में admission मिलता है, सूरज अब IIT रुड़की में admission लेकर Master का कोर्स कर सकेगा, तो अब पढ़ाई करनी हो तो बहाना मत बना रिल्स और कच्छा बादाम के आगे जहां और भी है, शुक्रिया आज के इस वाइरल खबर में बस इतना ही, ऐसी महत्वपूंड और रोचक जानकरिया हम आप तक जरूर साजा करते रहेंगे, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारे परि झाल झाल.